Hello, this is Paritos and you are watching I Speak About Money. आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कौन फंड्स के बारे में. कौन फंड्स होते क्या है और क्या हमें कौन फंड्स में अभी निवेश करना चाहिए? तो कौन फंड्स आपकी हो मिचल फंड्स है जहाँ पर फंड्स में. से जादा है जिनका return on equity 15% से जादा है या जो stocks अभी recently अपने averaging को cross कर रहे है set of rules algorithm किसी भी तरीके की हो सकती है momentum की हो सकती है आपका volatility की हो सकती है इन्हें set of rules के हिसाब से fund manager आपके stocks को select करता है limited stocks select करता है उसमें आपका पैसा निवेज करता है और अभी सात्वा एक access ने launch किया जिसके आई थिंग कली last date है and of a period में है और कल इसकी last date है access con fund तो लगबग 6 con fund houses है सबसे पुराना जो con fund है वो है आपका निपोन का con fund 2008 में launch हुआ था और बागी जितने भी con fund है लगबग एक देट साल पहले ही सब launch हुए है reason was this कि पहले जितने भी con funds available थे they were not performing well even they were not beating their benchmark but even in the last one year rally we all know market has performed very well market has rallied very well तो जितने भी funds है more and less they all they have performed very well तो इस इस rally का फाइदा ठाने के लिए जितने भी fund houses है लगबग जितने भी fund houses है लगबग 4-5 fund houses जिसने इनी एक देट साल में launch किया है और हो सकता है आने वाले time पर आपको और दिखें कि और भी नए एनफोस आये जो कॉंट fund की theme पर हो basically जो कॉंट funds है वो एक theme investing है अगर स्कम category में divide करें तो कॉंट fund की working सिर्फ इतनी है कि यहां पर fund manager का कोई role नहीं है वो सिफ अपने उसने set of rules बनाया है वो set of rules कुछ भी हो सकते है algorithm कुछ भी हो सकता है या नहीं वहां पर fund manager का या किसी human का intervention नहीं है एक system बनाया एक computer model बनाया proprietary model बनाया उसके basis पर जो भी stock select हुए उसमें पैसा निवेस कर दिया अभी बात करते हैं हम performance site पर तो performance site को जानने से पहले में एक आपको चीबदा दो कि why these funds are right now very popular अगर आप counts का नाम सुनते है algorithm का नाम सुनते है तो why these things are very popular तो मुझे इनके बारे में जुरूर बताना चाहिए एक fund है Madeleine fund United States में चलता है और इस fund की सबसे खास बात ये है this fund has generated a return of 66% 66% consistently over the last 30 years from 1988 से लेकि 2018 यानि 2008 का जो market recession था वो भी इसमें include है 2015 भी include है still this fund has generated a return of 66% consistently over the last 30 years इस fund को जो manage करते है ना उनको count का king कहा जाता है James Harris Simmons he is the American mathematician और count community में he is a very much popular guy he is the best money manager in this investment universe जोनोंने consistently last 30 years में consistently अपने hedge fund में जो जिस fund का नाम में बता रहो madeleine fund इस madeleine fund में 66% consistently return generate कर रहे और यह madeleine fund basically algorithm based fund है एक algorithm based a count based fund है लेकिन अब अगर currently की बात करें तो इस fund में कोई investment नहीं कर सकता सिर्फ जो James Simmons sir की firm से जुड़े हुए लोग है या उनकी तीम members है इस fund में अपना पैसा निवेस करते उनी का पैसा इस fund में निवेस कह जाता है लेकिन एक concept लगबग कॉंट का जो concept है वहीं से आया हुआ है कोकि इसके लावव और भी काफी सारे hedge fund है जो अमेरिका में चलते हैं तो अब यह चीज हमारे इंडिया में खोड़ा सा नया है लेकिन अगर बात करें performance side की तो मैं आपको बता दूं कि मैंने इसका एक analysis करा हुआ है सबसे पुराना जो fund है वो है निपोन कॉंट अगर मैं बात पर हो rolling returns की rolling returns नहीं 2008 से लेकर 2020 तक मैं कभी भी पैसा नवेश कर रहा हूँ और उस fund में लग बग पाष साल के लिए investment में छोड़ दिया और उस पैसे को मैं कभी भी निकाल रहा हूं पाथ साल के बाद मैं पाष साल के लिए investment कर दिया तो बारा से ज्यादा रिटन मिलने की जो प्रॉबल्डी थी वो सिर्फ और सिर्फ 35 परसंट थी लेकिन वहीं इस फंड का जो बेंचमार्क है अगर मैं उससे कंपेरिजन करूं तो बेंचमार्क को भी बीट नहीं कर पाया हालंकि लास्ट अगर ये की बात करें लास्ट एक साल की बात करें तो फुदब prior फंस्ता इंड और मोर था ओंस्ता जए और को कॉप्रमेंस दिया ऐघिए लास्ट को च्रावटतर मतक सिल्द नहीं अ 한데 मेन उस अगर हम देखिए तो इस इतने भी बाकि और अब other funds है, जो count category में आते हैं, जैसे ICC का count fund हुआ, आपका DSP का count fund हुआ, all they had given a more than 40 or 45% return, but वहीं as a other category और इसकी benchmark की बात करें, तो they had outperform this count category, अगर हम BSE 500 की बात करें, लेकिन अगर मैं इसे comparison करूं, multi cap से, flexi cap से, तो flexi cap has given better return than this category, तो मुझे अगर ऐसे conclusion देना पड़े guys, कि सबसे बड़ा drawback यह है, कि यह जो count model portfolio है, count funds है, fund manager का इसका इक proprietary model होता, एक algorithm model होता है, और यह transparent नहीं है, यानि आपको भी नहीं पता, मुझे भी नहीं पता, यह पैसा किस set of rules के हिसाब से, stock select हो रहा है, fund की theme कुछ भी हो सकती है, fund काफी catchy names और catchy themes के साथ आ सकता है, आपको लग सकता है, count word है, algorithm है, लेकिन यह set of rules की कोई transparency ही नहीं है, जैसे कि हमें मालूम है, कि large cap category में maximum पैसा आपका large cap category में जाएगा, large cap funds में, mid cap category में mid cap funds में जाएगा, plexi cap में we all know, कि large cap, mid cap and small cap में जाएगा, उसकी एक ratio है 65% की, multi cap में we all know, 25%, 25%, 25% पैसा जाएगा, तो वहाँ पे we all know, कि मेरा set of risk क्या है, मेरा set of rules क्या है, लेकिन ऐसे count fund में, कोई set of rules ऐसा है, जो disclose नहीं है, कि सिफ proprietary models पे चलता है, तो एक तो transparency ही नहीं है, दूसरा fund की, कोई past history नहीं है, we all don't know, कि how this perform, how this type of funds, can perform when the market correct, क्योंकि जितने भी count funds launch हुए है, सिफ निपोन को छोड़के, जितने भी count funds launch हुए है, वो लगबग, एक साल या तेर्ट साल पहले लाँच हुए है, निपोन count fund की भी बात करो, तो सुरू की चार पास साल कुछ fund के खास नहीं थे, performance कुछ खास नहीं थी, जब निपोन ने अपने proprietary models को बदला, उसके बाद थोड़े funds के performance हुए है, लेकिन वो भी अपने benchmark को बीट नहीं कर पाए, वही मैंने आपको rolling returns की बात करी, जब मैंने इसको rolling return for analysis करा, तो मैंने देखा कि जो category है, the category was giving a better return than the count fund, तो अगर आप मुझसे पूछो कि आप मुझे इसमें निवेस करना चाहिए, या नहीं करना चाहिए, बिकोज अभी हो सकता है, market में और नहीं NFO आए, नहीं count fund आए, तो मुझे सिफ यह लगता है, अगर मैं आपको अपना suggestion दू, अगर आप एक conservative investor हो, और या आप एक moderate investor हो, तो आपको इन funds में जाने के कोई जरूत है नहीं, you can invest your money in a multi-cap, in a flexi-cap, in a large-cap, and these funds are more than enough, but still, if you're very much aggressive, आपका सारब portfolio filled हो चुका है, large-cap, mid-cap, small-cap, और आपको लगता है कि मुझे एक और extra add-on करना है, अपने portfolio पे एक और extra theme लेनी है, तो you can invest your money, if you are really interested, वो भी मैं क्या होंगा, कि 5% से ज़्यादा का portfolio, आपके overall portfolio का नहीं होना चाहिए, in conference में, because these conference can be very risky, if the market corrected, और जितने भी NFOs launch हो रहे, जैसे कि access launch हो रहा है, जितने भी NFOs आगे आएंगे, कि सारे NFOs में सिफ आपको lump sum ही investment कर सकते हो, आप इन में SIP कर नहीं सकते हो, और in this period of time, I will not suggest you to put your money, lump sum money in any equity funds, तो मेरा suggestion यहीं रहेगा, तो corn fund क्या है, corn fund की working क्या है, मैंने आपको थोड़ा basic बता दिया, मेरा suggestion बता दिया, कि अगर आप conservative हो, या moderate investor हो, आप दूर रहेए, आपके पास multi-cap category है, flexi-cap category है, जो ज़्यादा अच्छे से performance दे रहे है, उसके एक past history है, इन funds की कोई past history है नहीं, और यह जो set of rules है, देखो, यह मैं आपको बता दू, corn fund आने वाला future है, algorithm आने वाला future है, there is no doubt, but हमारे पास अभी कोई past history नहीं है, इनके proprietary models की, अगर until and less जब तक आपको नहीं बता कि algorithm है क्या, इसका set of rules है क्या, तो वहाँ उस set of rules में पैसा लगाना समझदारी मुझे नहीं लगती है, बाकि अगर फिर भी अगर आप aggressive हो और आपको थी मच्छी लगती है, तो 5% से ज़्यादा का elokution इन funds में मत रखिये, NFO में मैं आपको wait करूँ है कि NFO में इस समय पैसा लगाना समझदारी नहीं होगी, जितने भी NFOs आते है, जितने भी NFOs अभी launch हुए है या आते है या आगे आएंगे, वो हमेशा most of the time bull market में ही आते हैं, क्योंकि उस समय equity में हर कोई पैसा लगाने को ready रहता है, बैल का जो घंटा है उसे दवा लिजे ताकि मेरी आने वाली वीडियो को notification आपको मिलते रहे, हम next वीडियो में cover करेंगे कुछ नया topic तब तक ले धन्यवाद वंदे मातरम लाइक जरूर कर देना, धन्यवाद वंदे मातरम चैहें.